नमस्कार, मैं निमिष भंसाली और दोस्तों क्रेवोस फार्मास्यूटिकल की इस हेल्थ अवेयरनेस कैंपेन में एक बार फिर से हम बैतूल शहर में आए और हमारे साथ स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ dr pratibha raghuvanshi जी हैं। पहले वीडियो भी आपने मैडम के देखे हैं, बहुत सी बातें आपकी जो बहुत सी प्रॉब्लम्स है मैडम ने बताई है। और आज जब हम बात करने आए तो मैडम ने कहा है कि प्रेगनेंसी में हाइपरटेंशन जो प्रॉब्लम होती है उस पर मैडम बताना चाहती हैं। तो मैडम यही टॉपिक चूज करने का कारण क्या था?
नमस्ते, मैं dr pratibha raghuvanshi। जैसे कि आपने क्वेश्चन पूछा कि अभी हम अपन हाइपरटेंशन इन प्रेगनेंसी पे ही क्यों बात कर रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी चीज़ें होती है कि जैसे महिला का बीपी बढ़ जाता है। अपने इंडिया में पाँच परसेंट लोग जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती है वो इस बीपी के कारण उनकी जान तक चली जाती है।
ओह।
तो इसीलिए इसके बारे में लोगों तक पहुंच पाना कि बीपी बढ़ना क्या होता है, कब डॉक्टर की सलाह लेना है, कब हमें दिखाने जाना है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और लोग इसकी मतलब गंभीरता को समझें कि कितनी गंभीर बीमारी है।
हम्म।
किसी भी परिवार से एक माँ का चला जाना मतलब उस बच्चे का अनाथ हो जाना, परिवार का पूरा अनाथ हो जाना, ऐसा होता है।
बिल्कुल, पूरा परिवार ही अनाथ हो जाता है एक प्रकार से। जी
तो हमें इसके बारे में सब लोगों को थोड़ा बेसिक नॉलेज होना चाहिए।
मैडम, वास्तव में मुझे लगता है कि आज का टॉपिक जो है वो बड़ा गंभीर है। तो इसमें अब एक बात ये भी आती है कि जितनी महिलाएं गर्भवती है तो उसमें हाइपरटेंशन होने के कितनी महिलाओं को चांसेस होते हैं, मतलब कितने परसेंटेज होता है ये?
जी बिल्कुल। अपन को ये पता का होना भी ज़रूरी है कि कितने परसेंट लोगों में होता था कि हर मरीज़ को देख पाना इतना पॉसिबल नहीं है।
हम्म।
तो जैसे प्रेगनेंसी में जो बीपी बढ़ता है वो आठ से दस परसेंट माना जाता है। अपने इंडिया में आठ से दस परसेंट है। जो बहुत अच्छी डेवलप्ड कंट्री है उसमें वो दो से चार परसेंट है, बट अपने यहाँ आठ से दस परसेंट महिलाएँ इससे ग्रसित होती है।
तो मतलब 8 से 10%, लेकिन इंडिया जैसे बड़े देश में ये 8 से 10% भी बहुत ज़्यादा संख्या हो जाती है।
बहुत ज़्यादा लगता है, राइट।
तो पर ये पहचानेंगे कैसे कि किसी गर्भवती महिला को हाइपरटेंशन हो रहा है या उस बीपी बढ़ रहा है, तो उसके लक्षण क्या हैं?
हाँ जी, ये आ, बहुत अच्छा चीज़ पूछा आपने कि इसके लक्षण क्या होंगे, क्योंकि जैसे ही महिलाएं गर्भवती होती हैं शुरुआत में पता भी नहीं पड़ता कि बीपी बढ़ने वाला है। शुरू के 24 हफ्ते तक ऐसा रहता है कि बीपी बढ़ता ही नहीं, मतलब नॉर्मल महिलाएं अपन को दिखाने आ रही है, उनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रह रहा है।
हम्म।
जो प्रेगनेंसी में बीपी बढ़ता है वो जनरली 24 हफ्ते के बाद ही बढ़ता है। कई बार महिलाएं होती है, जैसे हमारे को मानना है कि हर महीने डॉक्टर को दिखाने जाना है, बट महिलाएं हर महीने आती नहीं है। पहले शुरू में तीन महीने में आ गई, फिर वो सीधे आठवें महीने में कई बार आती है।
जबकि आप लोगों का कहना होता है कि हर माह एक बार ज़रूर आए।
हर हर माह ज़रूर आना है,
ये आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि प्रेगनेंसी के दौरान हर माह आए, हाँ मैडम जी।
हर माह चेकअप कराना है, है ना। आ, जैसे जो hypertension in pregnancy के जो लक्षण होते हैं वो है कि महिलाओं को पैरों में सूजन आने लगती है, पहला चीज़। दूसरा ये होता है कि उसका ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है, है ना, उसके चेहरे पे पूरी सूजन आ जाती है, पैरों में सूजन आ जाती है और ब्लड प्रेशर बढ़ता है। और जो यूरिन का कलर है वो भी थोड़ा सफ़ेद कलर का दिखने लगता है, जिसको हम लोग प्रोटीन यूरिया बोलते हैं, मतलब कि बॉडी का प्रोटीन यूरिन के थ्रू जाने लगता है।
हम्म।
ये उसके लक्षण होते हैं।
जी, इसमें मैम एक बात जो अ, मैं जानना चाह रहा था, जैसे आपने कहा कि पैरों में सूजन आती है, तो आम लोगों की घरों में धारणाएं होती है, महिलाएं कहती हैं कि चूंकि महिला गर्भवती है इसलिए उसका वजन बढ़ गया है तो सूजन तो आएगी।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये बात, ये तथ्य के बारे में हम क्या कहें फिर?
हाँ, ये आपने बहुत अच्छी चीज़ पूछी, क्योंकि अपने यहाँ अपने इंडिया में ये मानते हैं कि पैरों में सूजन आना ठीक प्रेगनेंसी का एक साइन है, और होता भी है।
जी। हम्म।
कुछ परसेंट लोगों में सामान्यतः सूजन आती है, बट वो अपन डॉक्टर को दिखा के डिसाइड कर सकते हैं कि वो प्रेगनेंसी के मतलब हाइपरटेंशन के कारण है कि कई लोगों को खून की कमी होती है तो भी पैरों में सूजन आती है। कुछ लोगों को अपने जैसे प्रेगनेंसी हुआ तो अपनी बॉडी में बहुत सारा वाटर फ्लूइड बढ़ता है तो उसके कारण भी सूजन आती है।
हम्म।
कई लोग क्या होता है कि पूरे दिन भर खड़े रहते हैं, मतलब दिन भर काम करते रहते हैं, उसके कारण भी उनको पैरों में सूजन आती है।
हम्म हम्म।
बट ये सूजन जो होती है शाम को जब वो रेस्ट करेंगे तो ये सूजन उतर जाती है।
अच्छा।
हाँ, पर जैसे जो प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन वाली सूजन है, जनरली वो मॉर्निंग आवर्स में रहती है। इसकी पहचान भी रहती है कि अपन जब सुबह उठ रहे हैं और पैरों में सूजन मिल रही है तो ये एक परेशानी वाली बात है।
ये काम की बात है, आप लोग ध्यान दें कि दोनों सूजन में बड़ा अंतर है। मॉर्निंग आवर्स में अगर भी सूजन है तो वो हाइपरटेंशन का कारण बन सकती है, है।
हाँ जी। हाँ, मतलब एक कारण है।
तो ये तो मैडम जैसे आपने बताया कि हर बार उन्हें आना चाहिए और अगर उन्हें इस प्रकार के लक्षण दिखते हैं तो वो हाइपरटेंशन के कारण है। तो इसके डेंजर साइन भी कुछ होते होंगे?
हाँ बिल्कुल जी होते हैं। डेंजर साइन क्या होते हैं? डेंजर साइन ये होते हैं कि महिलाएं आप पता कर सके कि मुझे तुरंत कब डॉक्टर के पास जाना है। जैसे रात को उसको होने लगे तो रात को जाना है, दिन में होने लगे दिन में जाना है। तो जो प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन है वो बच्चे पे भी असर डालता है और माँ पे भी असर डालता है, है ना, दोनों पे असर डालता है।
जी।
अब अपन को माँ को समझाना है कि बच्चे पे क्या असर होगा, तो बच्चे का अचानक से उसको घूमना कम महसूस होने लगेगा और एकदम से घूमना बंद भी हो जाता है कई बार। तो महिलाओं को तुरंत आके दिखाना है। दूसरा, अब जो बीपी बढ़ रहा है वो माँ पे क्या असर डालेगा, तो माँ पे कभी-कभी ऐसा होता है कि पैरों में सूजन आ ही रही है, बीपी बढ़ ही रहा है, बढ़ता ही है। दूसरी चीज़ें होती है कि अचानक से उसको बहुत तेज़ पेट दर्द होता है, बहुत तेज़ पेट दर्द होता है। दूसरा, उसको बहुत सिवियर हेडेक होता है, मतलब सिर दर्द इतना तेज़ होता है कि कोई भी पेन किलर ले ले वो नहीं हो रहा है, या उसको, हाँ, या तो फिर अचानक से उसको चक्कर आ जाए या उसको ब्लीडिंग होने लगे, वजाइना से ब्लीडिंग होने लगे या पानी जाने लगे, तो तुरंत उसको आके डॉक्टर को दिखाना है।
हाइपरटेंशन। ये सारे डेंजर साइन हैं उसके, सर दर्द तेज होना और पेट दर्द होना।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ। पेट दर्द होना, बहुत उल्टियाँ होना और चक्कर आ जाना और और पैरों में सूजन आ जाना, अचानक से ब्लीडिंग शुरू हो जाना, ये सब उसके डेंजर साइन माने जाते हैं।
हम्म। तो ये तो होगा डेंजर साइन, और डेंजर साइन जब आपको दिखने लगे तो तुरंत डॉक्टर के पास पहुंचना ही है, लेकिन सामान्य लक्षण के समय अगर आप डॉक्टर के पास पहुंच जाएंगे तो इस स्थिति तक आप नहीं पहुंचेंगे। अब सवाल मैडम ये भी है कि जब ऐसी स्थिति बनती है तो होने वाले बच्चे पर भी इसका कुछ असर होता होगा?
हाँ बिल्कुल, जो अपना हाइपरटेंशन होता है वो बच्चे पे बहुत गहरा प्रभाव डालता है।
हम्म।
जैसे अपन ने आ, दूसरी तिमाही में यदि बीपी बढ़ने लगा चौबीस हफ्ते के बाद, तो उसमें धीरे धीरे बच्चे का विकास होना कम हो जाता है और उसके आसपास का पानी भी कम होने लगता है।
अच्छा। हम्म।
तो या तो जैसे बच्चे का विकास हो रहा है तो वज़न बहुत कम रहेगा, जब उसका जन्म होगा तो हो भी सकता है कि वो एक डेढ़ किलो का ही जन्म मतलब जन्मे। और दूसरा पानी कम होने के कारण उसके हाथ पैर थोड़े तिरछे हो जाते हैं, जैसे गर्भ मतलब गर्भ में रहेगा तो उसके हाथ, हाँ पूर्ण विकसित होता है, बट उसके हाथ और पैर ऐसे मुड़े हुए होंगे, क्लब फुट बोलते हैं अपन उसको, तो वैसी स्थिति हो सकती है।
पूर्ण विकसित नहीं होता है। हाँ। अच्छा, अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरा यदि ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ा और महिलाएं हमें दिखाने नहीं आई, बीपी की दवाइयाँ नहीं ली, तो ब्लड प्रेशर ज़्यादा बढ़ने से अचानक से बच्चे की मृत्यु भी हो सकती है पेट के अंदर।
हम्म। ओहो हो, मतलब बहुत खतरनाक स्थिति हो सकती है ये।
जी। खतरनाक चीज़ है, बहुत खतरनाक चीज़ है ये।
जी। तो अब लक्षणों पर मैडम बात हो गई, बच्चे पर भी इसका असर कैसे होगा ये भी आपने बता दिया, लेकिन अगर बच्चे पर हो रहा है तो इसका मतलब है माँ पर भी असर होता होगा, तो इसके माँ पर असर किस प्रकार से होते हैं?
जी बिल्कुल। हाँ, जैसे आपने पूछा कि माँ पे क्या असर है, वो आ, सब लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो माँ की मृत्यु होती है वो इन्हीं कारणों से होती है, क्योंकि जो बीपी बढ़ता है वो माँ के शरीर के सभी अंग को प्रभावित करता है पूरे।
हम्म।
जैसे बीपी बढ़ते रहा, चौबीस हफ्ते से बढ़ रहा है, धीरे धीरे ग्रेजुअली उसके जेस्टेशन मतलब गर्भावस्था भी बढ़ते जा रही है एंड बीपी भी ग्रेजुअली बढ़ते जा रहा है। बीपी बढ़ते बढ़ते धीरे धीरे वो सारे अंगों को प्रभावित करता है। उसमें वो ब्रेन के ऊपर असर डालेगा तो उसमें पूरा ब्लड का जमा थक्का जम जाता है, लंग्स के ऊपर असर डालेगा तो उसमें पानी भर जाता है, पेट में भी पानी भर जाता है, पैरों में कई बार खून जम जाता है जिससे खून आगे वहाँ से निकल के हार्ट में या लंग्स में जाके ब्लॉक कर देता है, तो मरीज़ की स्थिति बहुत सीरियस हो जाती है। दूसरी चीज़ है कि बीपी बहुत बढ़ते रहा और अपन ने उसको दवाई नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, और यह महिला दिखाने ही नहीं आई, तो किसी दिन ऐसा होता है कि वो एक्लेम्पसिया में कन्वर्ट हो जाती है। एक्लेम्पसिया मतलब बीपी बढ़ के मरीज़ को झटके आने लगते हैं।
यही मैं पूछ रहा था आपसे।
हाँ, झटके आने लगते हैं। और झटके आने के बाद में क्या होता है कि जो भी महिलाओं खाई खाया हुआ रहता है, मतलब स्टमक में रहता है, वो जाके लंग्स में इकट्ठा हो जाता है। लंग्स में उसका एसिड का रिएक्शन इतना होता है कि वो फिर अपनी कंट्रोल से बाहर चला जाता है। उस परिस्थिति में माँ को बचा पाना थोड़ा मुश्किल होता है।
तो अब जो हम उस पहलू पर पहुंच गए मैम कि ये इतना खतरनाक है कि बच्चे पर भी इसका बुरा असर हो रहा है, माँ पर भी हो रहा है और गर्भ गर्भावस्था के दौरान जो है मृत्यु दर जो है उसको भी अगर हम कम कंट्रोल कर सकते हैं, अगर इस बीमारी पर कंट्रोल कर लें तो।
जी बिल्कुल।
तो इसके इलाज की ओर हम अब आगे बढ़ना चाहते हैं कि क्या करें कि ये हो ना।
जी हाँ, जैसे इलाज की बात करें तो पहले तो गर्भवती महिला को डॉक्टर से आके सलाह लेना है, उसको किसी भी तरीके से अपने घरेलू इलाज या अपने मन से दवाइयाँ नहीं लेनी है। डॉक्टर को आके दिखाना है, उनकी सलाह से जो भी वो आपको सलाह देते हैं उसको फॉलो करना है। जैसे कि आ, सूजन हुई, पैरों में सूजन हुई, तो उसके लिए अपन क्या करते हैं कि प्रोटीन का डाइट ज़्यादा बढ़ा देते हैं। दूसरा, महिलाओं को रेस्ट करने के लिए बोलते हैं। तीसरा, महिलाओं को पानी बहुत पीना है, ऐसा कि दिन में उसको पाँच लीटर पानी दिन के पीना ही पीना है। जैसे बीपी बढ़ा, बीपी बढ़ के ही पूरे अंगों को प्रभावित करता है, तो बीपी के लिए डॉक्टर की सलाह लेके उनको एंटी हाइपरटेंसिव मतलब बीपी कम होने वाली दवाइयाँ कितनी लेना है, कैसे लेना है, कब तक लेना है, वो डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेना है।
जी।
तीसरी चीज़ होती है कि जैसे हम बच्चे को कैसे बचा लेंगे, मतलब बच्चे का ग्रोथ कम हो रहा है, ये हो रहा है, तो उस पर महिलाओं जैसे दिखाने आएंगी, एक अपन बीपी का कंट्रोल कर लेंगे, सूजन को कंट्रोल कर लेंगे, तो धीरे धीरे वो बच्चे का ग्रोथ भी होगा।
हम्म।
और कुछ सप्लीमेंट्स हम लोग बच्चे की ग्रोथ के लिए देते हैं, जिससे बच्चे की ग्रोथ को भी हम संभाल सकते हैं और बीपी को भी संभाल सकते हैं, है ना।
बढ़ेगा। जी।
पूरी बीमारी को कंट्रोल किया जा सकता है यदि समय पे दिखाया जाए और समय पे इलाज लिया जाए। दूसरी चीज़ है कि आ, ये जो बीमारी है ये पूरी एक आवल बोलते हैं प्लेसेंटा, प्लेसेंटा से ही इसका ओरिजिन होता है। तो जैसे कुछ महिलाएं हुई कि नवे महीने में जैसे थर्टी फोर वीक्स हुआ और तब उसको झटके आने लगे, तो इसका इलाज ये होता है कि अपन जल्दी से जल्दी डिलीवरी कर ले।
हम्म। अच्छा।
हाँ, ऐसी कंडीशन में अपन माँ बच्चे के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं सोचते, हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी माँ को बचाना बचाना रहता है।
माँ को बचाना होता
जैसे ही बच्चे की डिलीवरी होती है वैसे ही बहुत हद तक बीपी का अपन कंट्रोल कर पाते हैं, पूरी बीमारी को कंट्रोल कर पाते हैं। एक चीज़ और होती है कि जैसे कई मरीज़ों में ऐसा होता है कि डिलीवरी हो गई, सब बच्चा भी अच्छा है, वो भी अच्छा है, पूरा नौ महीने ठीक रहा, और जो चार से छः हफ्ते डिलीवरी के बाद के माने जाते हैं उसको बोलते हैं हम प्रिपेरियम।
हम्म।
उस पीरियड में भी कई बार मरीज़ को झटके आ जाते हैं, उसको हम पोस्टपार्टम एक्लेम्पसिया बोलते हैं। कि जैसे ऐसा नहीं है कि डिलीवरी हो गई तो मतलब सब अच्छा है, आगे के चार से छः हफ्ते भी मरीज़ का बीपी ध्यान रखना है, खाने का ध्यान रखना है और डॉक्टरी सलाह लेना है।
हम्म। ध्यान रखना ज़रूरी। अब जैसा कि मैडम आपने ये बताया कि नौवें महीने तक अगर ये प्रॉब्लम आती है तो फिर आप तत्काल में फिर डिलीवरी करवा देते हैं, लेकिन मेरे जहन में एक सवाल ये घूम रहा है कि अगर मान लीजिए यही परिस्थिति हाइपरटेंशन की जो है वो छठवें सातवें माह में अगर हो जाए तो फिर क्या होगा?
हम्म। हाँ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि छठवें सातवें महीने में यदि बीपी बढ़ता है, कई बार हमको हम उसको दवाइयाँ शुरू करते हैं, एक मेडिसिन, डबल मेडिसिन, तीन मेडिसिन का कॉम्बिनेशन स्टार्ट करते हैं ताकि प्रेगनेंसी जो सातवें महीने से अपन थर्टी टू से थर्टी फोर वीक्स तक एक्सटेंड कर पाएँ।
जी।
इस बीच में यदि दवाइयों से बीपी कंट्रोल होता है तो हम महिलाओं को हर पंद्रह दिन में विजिट के लिए बुलाते हैं और फॉलोअप में रखते हैं कि कहीं उसका बीपी तो नहीं बढ़ रहा है। यदि बीपी कंट्रोल होता है तो हम थर्टी फोर वीक्स तक प्रेगनेंसी को एक्सटेंड करते हैं, फिर टर्मिनेट करते हैं प्रेगनेंसी। बट यदि इन कंडीशन इन बिटवीन यदि उसका बीपी बहुत बढ़ने लगा, बहुत मतलब one eighty, one twenty, one ninety by one twenty होने लगा, जो महिला की मतलब स्थिति को गंभीर कर सके, तो तब हम उसकी प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर देते हैं।
हम्म।
ऐसी परिस्थिति में हम माँ को प्राथमिकता फर्स्ट देते हैं, बच्चे को दूसरी प्राथमिकता में रखते हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। हालांकि ऐसी स्थिति हो ही ना, इसीलिए ये बात आपके समक्ष पहुंचाई जा रही है। मैडम, मैंने पहले ही कहा कि मैडम ने हमें कहा कि आज इसी विषय पर हम बात करेंगे, तो आप इस स्थिति को आने ना दें। मुझे लगता है मैडम जो हमने खास खास बातें थी वो तो इस सब्जेक्ट की कर ली, और इसके अलावा भी कोई आप कुछ सवालात पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट्स कीजिए, हम उनसे उनके सारे जवाब देंगे।
जी।
फिलहाल आज के वीडियो को यहीं देते हैं विराम। मैडम आप हमारे साथ जुड़िए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you.